एक बार फिर से आप सभी का मेरे इस नए ब्लॉग में स्वागत है। आज हम आप लोगों को बाटी चोखा बनाना सिखाएंगे, वो भी घर पे बहुत ही स्वादिष्ट कैसे बनाएं। तो इस चीज़ को जानने के लिए आप हमारे साथ इस ब्लॉग में लास्ट तक बने रहिएगा। आपको बारी-बारी से सारी चीज़ें बताएंगे और दिखाएंगे भी। तो आइए शुरू करते हैं बिना देरी के और दिखाते हैं।
सबसे पहले सूखा कंडा लेंगे और इस तरह से बना लेंगे और इसमें थोड़ा सा आग डाल देंगे ताकि अच्छे से जल जाए। फिर उसके बाद हम बर्तन को इस पर रखेंगे और इसमें हम डालेंगे दाल। दाल डालने के बाद इसमें हम डालेंगे लहसुन और टमाटर, मिर्च मिक्स कर देंगे। और आग जल रही है, इस पर पानी लगातार मारते रहेंगे ताकि तेज़ी से न जलने पाए। और दाल में हल्दी और नमक अपने हिसाब से डाल लेंगे और नमक स्वाद अनुसार जितना पड़ता है आप लोग अपने हिसाब से डाल लीजिएगा। अच्छे से मिक्स करने के बाद ढक देंगे और इसको ध्यान देते रहेंगे और आग तेज़ी से जल रही है, आप लोग इसे पानी का छींटा मारते रहिएगा। और ये आग जो जल रही है हम इसको बाटी के लिए तैयार कर रहे हैं। और इधर बाटी आप लोग कुछ लोग भाई लोग तैयार कर रहे हैं, बना रहे हैं। आटा को अच्छे से मार लेंगे ताकि उसका मुलायम होगा। और ये अब देखिए मारने के बाद अब गोल इसको बना रहे हैं। सारा बन जाने के बाद हम ध्यान देंगे कि बाटी के लिए आग अच्छे से तैयार हो जाए। ये लोग बाटी बना के अब आग के पास सेंक रहे हैं क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा है। और लगभग दाल भी लगभग लगभग हो ही चुकी है। अब इसको हम उतारने की तैयारी करेंगे। ये देखिए पूरी तरह से अच्छी तरह से दाल गल गई है और इसको हम उतार के रख दिए। अब इसमें हम तड़का लगाने की तैयारी कर रहे हैं। देखिए अब ले एक कलछुल लेंगे छोटा सा, जिसमें मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल, लहसुन और थोड़ा सा प्याज, जीरा खाते होंगे तो जीरा भी डाल देंगे और लाल मिर्च। उसको अच्छे से पकाएंगे जब तक कि लहसुन एकदम ब्राउन कलर का ना हो जाए। अब उसको अच्छे से पकाने के बाद हम दाल में अच्छे से उसको डाल के मिक्स कर देंगे और दाल ढक देंगे। आप लोग खाते टाइम दाल में घी का यूज कर सकते हैं, हम लोग लोगों ने किया था, काफ़ी स्वादिष्ट हुआ था। इधर भाई लोग भी अब बाटी पलट रहे हैं, लगभग ये भी हो ही चुका है। और हम बैंगन और टमाटर को साथ में अच्छे से भून लिए हैं बाटी बनाते समय। ये चोखा का जो डालेंगे उसमें वो सारी चीज़ें हैं, धनिया है, प्याज है, मिर्च है, अदरक, लहसुन, ये सारी चीज़ों को बारीक काट लेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। ये देखिए चोखे में हम डालेंगे भुना हुआ टमाटर और ये बैंगन है, आलू है और उधर लाल भरा हुआ मिर्च। अब अच्छे से इसको मिक्स करेंगे, सबको अच्छे से एक में मिक्स कर लेंगे।
बनाने की तैयारी चल रही है, बाटी हो चुकी है, दाल भी हो गया है और अभी इसको आलू को अच्छे से मसल देंगे। इसके बाद सब बारी बारी से एक एक सामान डालते हैं और दिखाते हैं आपको।
तो देख सकते हैं आप सभी लोग कि सभी चीज़ें एक साथ मिक्स कर रहे हैं। टमाटर, बैंगन, आलू और भरा हुआ मिर्च, इन सब चीज़ों को एक साथ मिक्स कर लेंगे। और फिर उसके बाद हम इसमें मिक्स करने के बाद नमक अपने हिसाब से आप लोग डाल लीजिएगा जितना जो खाता होगा। और इन चीज़ों को डाल के एक बार अच्छे से मिला लेंगे ताकि उसके बाद हम लोग डालेंगे इसमें सरसों का तेल, क्योंकि चोखे में सरसों का तेल पड़ जाता है तो बहुत ही स्वादिष्ट होता है। और हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद अब इसमें इन सारी चीज़ें को जो काटे हैं बारीक, अदरक डाले हैं हम, और ये हरी मिर्च है देख सकते हैं, और बारीक कटा लहसुन भी है। अब बारीक कटा लहसुन डालते हैं। फिर उसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज। अगर आप लोगों को टमाटर पसंद होगा तो टमाटर भी डाल सकते हैं ऊपर बारीक कटा हुआ, नहीं तो फिर आप इन सब चीज़ों को प्याज डालें। और प्याज डालने के बाद हम यूज करेंगे हरी मिर्च, ओ हरी धनिया की पत्ती। और इन सब चीज़ों को एक साथ डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हमारा चोखा बन के तैयार हो चुका है लगभग। तो अब हम लोग निकालेंगे खाना। देखिए निकल चुका है, सबको बुला लिए हैं। अब सभी लोग लगभग आ भी गए हैं। देखने में बहुत स्वादिष्ट लग रहा है, मुंह में पानी आ गया मेरे तो। आप लोगों के, आप हमें कमेंट से बताइएगा।
बन के तैयार हो चुका है, हम लोग चल रहे हैं खाने। चाचा जी खा के बताएं कैसा, अब हम भी टेस्ट करके बताते हैं। वह कंडी की आग का जो है बहुत मीठा खाना होता है। आप लोग भी ट्राई करिए और हमें बताइएगा कैसा लग रहा है। धन्यवाद।